दोस्तों, आज से कुछ दिन पहले जो है मैंने 2020 के लिए top three small cap fund के ऊपर एक वीडियो डाली थी और उसको देखने के बाद लोगों का जो रिस्पांस था काफ़ी पॉजिटिव था। बहुत सारे कमेंट्स तो मुझे ऐसे भी मिले कि भाई इसी प्रकार की आप एक वीडियो लार्ज कैप फंड्स के ऊपर भी बनाएं। तो आज की इस वीडियो में जो है मैं आपसे बात करने वाला हूं कि कौन से वो तीन लार्ज कैप फंड है जो आपको 2020 में अच्छे रिटर्न दिला सकते हैं। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो यहाँ पर बात कर लेते हैं नंबर तीन पर जो फंड है उसका नाम है Mirae Asset large cap fund, जो कि एक डायरेक्ट प्लान है। बात कर लेते हैं फंड के एसेट साइज के बारे में, तो फंड के पास अभी के समय में पैसा है 16,519 करोड़ रुपए। बेंचमार्क की बात करें तो ये फंड निफ्टी हंड्रेड टीआरआई को फॉलो करता है। मिनिमम एसआईपी इन्वेस्टमेंट की बात करें तो कम से कम आप हजार रुपए की जो है एसआईपी इस फंड के अंदर स्टार्ट कर सकते हैं। एक्सपेंस रेशियो की बात करें तो हर साल आपको आपकी इन्वेस्टमेंट का 0.60% एक्सपेंस फीस देनी होगी आपके पैसों को मैनेज करने के बदले में। तो यहां पर जो है एक्सपेंस रेशियो के हिसाब से ये फंड काफी अट्रैक्टिव दिखाई दे रहा है। अब बात कर लेते हैं फंड की रिटर्न ग्रेड के बारे में, तो फंड का जो रिटर्न ग्रेड है काफी हाई दिखाई दे रहा है। यहां पर एनएवी को देखोगे तो अगर आप ग्रोथ ऑप्शन लेते हैं तो एक यूनिट की कीमत आपको सत्तावन रुपए तीन पैसे देनी पड़ेगी। डिविडेंड ऑप्शन लेते हैं तो एक यूनिट की कीमत आपको अड़तीस रुपए नौ पैसे देनी पड़ेगी। तो यहां पर जो है जो डेटा है मैंने आपको दिखाया वो है, यहां पर आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके एक बार अच्छे से देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं फंड के जो है ट्रेलिंग रिटर्न के बारे में। तो यहां पर जो है मैं एक दिन एक वीक के ट्रेलिंग रिटर्न को कंसीडर नहीं करूंगा, मैं करूंगा एक महीने, तीन महीने, छह महीने, एक साल और तीन साल के ट्रेलिंग रिटर्न को। तो यहां पर एक महीने का जो ट्रेलिंग रिटर्न है फंड का, उसमें इसने 0.77% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। पिछले तीन महीने में इसने जो है 9.06% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। पिछले छह महीने में इसने जो है 5.58% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है और पिछले एक साल के अंदर इसने जो है आप कह सकते हो लगभग जो है 12.94 लगभग जो है तेरह परसेंट के आसपास का पॉजिटिव रिटर्न दिया है और पिछले पांच तीन साल में इसने जो है 15.78% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। अब यहाँ पर पांच साल और सात साल का ट्रेलिंग रिटर्न मेंशन है, तो यहाँ पर आप चाहे तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। अब बात कर लेते हैं फंड के जो है रिस्क मेजरमेंट रेशियो के बारे में। तो फंड का जो एवरेज रिटर्न है अभी के समय में 16.36% का है, जो कि बेंचमार्क के कंपेयर में लगभग जो है डेढ़ से दो परसेंट ज्यादा है। स्टैंडर्ड डिविएशन की बात करें तो 12.12% का स्टैंडर्ड डिविएशन है, जो कि काफी अच्छा है। और शार्प रेशियो देख लो और शॉर्टिनो रेशियो देख लो, ये भी काफी दमदार दिखाई दे रहे हैं। बीटा वैल्यू के हिसाब से रिस्क कम है, अल्फा वैल्यू जो है बेंचमार्क के कंपेयर में थोड़ी सी पॉजिटिव है। अब यहां पर बताना यह जरूरी है कि भाई जो लार्ज कैप फंड है वो पिछले छह महीने एक साल से ऐसी परफॉर्मेंस दे रहे हैं जो स्मॉल कैप भी नहीं दे पा रहे, क्योंकि 16% का एवरेज रिटर्न आप समझो, जो रिटर्न स्मॉल कैप्स को देना चाहिए था वो ये लार्ज कैप दे रहे हैं। और भाई पिछले छह महीने एक साल में जो लार्ज कैप फंड है काफी दमदार परफॉर्म कर रहे हैं। तो एक तो इनका दो एडवांटेज हो गया अभी के समय में कि लार्ज कैप है तो ये आपको कम रिस्क वाले फंड मिलेंगे। दूसरा, कम रिस्क वाले फंड तो एक बड़ा एडवांटेज हो गया। दूसरा जो रिटर्न है कि भाई ये रिटर्न के मामले में भी काफी दमदार है, यानी कि स्मॉल कैप फंड के कंपनी में काफी अच्छे रिटर्न दे रहे हैं। तो एक तीर से दो निशाना लग जाए आपका, कम रिस्क के साथ अच्छी रिटर्न चाहिए तो अभी के समय में लार्ज कैप फंड बेस्ट दिखाई दे रहे हैं। अब बात कर लेते हैं नंबर दो पर जो फंड है उसका नाम है Canara Robeco blue chip equity fund, जो कि एक डायरेक्ट प्लान है। अब यहाँ पर फंड के जो है अगर मैं एसेट साइज की बात करूँ तो, तो 301 करोड़ रुपए इस फंड के पास हैं। बेंचमार्क की बात करूँ तो S and P B S E hundred T R I को ये फंड फॉलो करता है। मिनिमम एस I P investment की बात करें तो कम से कम आप हजार रुपए की एस I P इस फंड के अंदर स्टार्ट कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं फंड के एक्सपेंस रेशियो के बारे में, तो थोड़ा सा जो एक्सपेंस रेशियो काफी इसका हाई दिखाई दे रहा है, लेकिन इसको नंबर दो पर जो रखने का मेन रीजन है वो इसका ट्रेलिंग रिटर्न, इसका जो रिस्क मेजरमेंट रेशियो है उसको देखकर मैंने इसको नंबर दो पर रखा है। तो यहाँ पर अगर आप इस फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हो तो हर साल आपको आपकी इन्वेस्टमेंट का 1.27% एक्सपेंस फीस देनी होगी, जो कि हमारे नंबर तीन पर जो फंड था उसका ऑलमोस्ट आपको डबल फीस देना होगा Canara Robeco blue chip equity fund के अंदर अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो। लेकिन अगर आप इसका जो रिटर्न ग्रेड देखोगे तो वो भी अबव एवरेज है, और ग्रोथ ऑप्शन देखोगे तो यहाँ पर एक यूनिट की कीमत आपको अट्ठाईस रुपए तिरानवे पैसे, डिविडेंड ऑप्शन के एक यूनिट की कीमत आपको चौबीस रुपए अड़तालीस पैसे देनी पड़ेगी। अब बात कर लेते हैं ट्रेलिंग रिटर्न के जो है डेटा के बारे में, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो पिछले एक महीने में इसने 1.05% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है, पिछले तीन महीने में 8.76% का, पिछले छह महीने में 8.80% का, पिछले एक साल में 17.17% का और पिछले तीन महीने में सेवन, 16.67% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। तो अगर आप मानो कि इस फंड ने आपसे जो है सवा परसेंट का 1.27% का अगर आपसे एक साल में फीस चार्ज किया है तो एक साल के ट्रेलिंग रिटर्न से आप जो है सवा परसेंट माइनस कर दो तो ये फंड आपको पिछले एक साल में लगभग साढ़े चौदह से पंद्रह परसेंट का एवरेज रिटर्न दिया है इसने। इसका जो पिछले एक साल का ट्रेलिंग रिटर्न है लगभग सत्रह परसेंट के आसपास का है। तो इसमें से आप जो है एक वन पॉइंट डेढ़ परसेंट ही माइनस कर लो तो ये लगभग आपको साढ़े चौदह से पंद्रह परसेंट का इसने रिटर्न दिया है पिछले एक साल का। तो रिटर्न के मामले में ये जो है नंबर तीन से काफी बेहतर है, लेकिन इसमें एक जो माइनस पॉइंट है कि भाई इसका एक्सपेंस रेशियो थोड़ा सा ज्यादा है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर जो है फंड के रिस्क मेजरमेंट रेशियो के बारे में, तो यहाँ पर एवरेज रिटर्न देखोगे तो लगभग 16.99%, लगभग 17% का एवरेज रिटर्न है फंड का। स्टैंडर्ड डिविएशन देख लो 11.66% का, काफी दमदार है, काफी कम रिस्क दिखाई दे रहा है। शार्प रेशियो देख लो, शॉर्टिनो रेशियो देख लो, काफी पॉजिटिव है दोनों। बीटा वैल्यू देख लो, यहाँ पर जो हमारा लार्ज कैप है उसके साथ कंपेयर करके देख लो, और अल्फा वैल्यू देख लो तो बेंचमार्क के कंपेयर में आपको डेढ़ परसेंट से ज्यादा का रिटर्न जनरेट करके देगा। तो यहाँ पर जो है आप चाहें तो यहाँ पर वीडियो को पॉज करके जो रिस्क मेजरमेंट का डेटा है वो फंड और बेंचमार्क को एक दूसरे के साथ कंपेयर कर सकते हो, या फिर ट्रेलिंग रिटर्न का जो डेटा है फंड और बेंचमार्क का वो एक दूसरे के साथ कंपेयर कर सकते हो। वीडियो को पॉज करते हैं। तो यहाँ पर बात कर लेते हैं नंबर एक पर जो फंड है उसका नाम है Axis Bluechip Fund. अब ये एक डायरेक्ट प्लान है और इस फंड ने जो है पिछले छः महीने से एक साल के अंदर इतना दमदार इन्वेस्टर्स को रिटर्न दिया है कि इसने जो स्मॉल कैप फंड्स के रिटर्न को भी पीछे छोड़ दिया है। अब इस फंड के बारे में बात कर लेते हैं तो फंड का जो एसेट साइज है अभी के समय में नौ हज़ार चार सौ इक्यासी करोड़ रुपए का है। बेंचमार्क की बात करूं तो ये निफ्टी 50 टोटल रिटर्न को फॉलो करता है। मिनिमम एसआईपी इन्वेस्टमेंट की बात करूं तो कम से कम आप पाँच सौ रुपए की एसआईपी से इस फंड में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। और अगर आप एक्सपेंस रेशियो की बात करो तो यहाँ पर ये फंड आपसे फीस भी कम चार्ज कर रहा है, 0.64% की एक्सपेंस फीस है इस फंड की। अगर आप इस फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हो तो हर साल आपको आपकी इन्वेस्टमेंट का 0.64% एक्सपेंस फीस देनी होगी। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं फंड के रिटर्न ग्रेड के बारे में, तो जो रिटर्न ग्रेड है फंड का वो काफी हाई दिखाई दे रहा है। और अगर आप एनएवी को देखोगे तो इसमें ग्रोथ एक, ग्रोथ यूनिट के एक ऑप्शन की कीमत जो है वह thirty four point thirty one, dividend option के एक यूनिट की कीमत है 18.62% की। अब बात कर लेते हैं फंड के जो ट्रेलिंग रिटर्न है वो कैसा है। तो यहाँ पर जो फंड का ट्रेलिंग रिटर्न देखोगे तो पिछले एक महीने में इसने 0.44% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। पिछले तीन महीने में इसने 4.80% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। पिछले छह महीने में इसने 8.40% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। और पिछले एक साल के अंदर ये स्क्रीनशॉट है भाई, मैंने कुछ एडिट नहीं किया, ये स्क्रीनशॉट है, देख सकते हो पिछले एक साल के अंदर इसने जो है साढ़े उन्नीस परसेंट का रिटर्न दिया पॉजिटिव। अब साढ़े उन्नीस में से अगर आप जो है एक परसेंट माइनस करते हो एक्सपेंस फीस के रूप में तो भी इस फंड ने आपको लगभग साढ़े अठारह परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है पिछले एक साल के अंदर। अब पिछले तीन साल का ट्रेलिंग रिटर्न देखोगे तो भाई ये कमाल का है भाई, 20.97 लगभग ऑलमोस्ट 21% के आसपास का ट्रेलिंग रिटर्न रहा है पिछले तीन साल से इस फंड का। तो रिटर्न के मामले में ये फंड किसी से पीछे नहीं है, इसीलिए मैंने इसको नंबर वन पर रखा है। देखो मैंने नंबर तीन पर किसको रखा है उसका रीजन मैंने दिया, नंबर दो पर किसको रखा उसका भी रीजन मैंने दिया, नंबर एक पर इसको रखा है क्योंकि इसका रिटर्न और इसका जो एक्सपेंस रेशियो काफी कम है। तो नंबर तीन, नंबर दो, नंबर एक पर जो जो भी फंड रखे हैं मैंने सबको रखने के पीछे का जो रीजन आपको समझाया है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो यार वीडियो को लाइक कर देना। अगर मैं बात करूं यहां पर फंड के रिस्क मेजरमेंट रेशियो के बारे में तो फंड का जो एवरेज रिटर्न वो आप अपनी आंखों से देख लो, एक स्क्रीनशॉट है, मैंने मेंशन नहीं किया है कुछ भी। तो यहां पर देखोगे लगभग साढ़े बीस परसेंट से ज्यादा का जो रिटर्न है इस फंड का, बेंचमार्क के कंपेयर में लगभग आप साढ़े चार परसेंट का ज्यादा का रिटर्न ये दे रहा है फंड आपको। स्टैंडर्ड डिविएशन देखोगे तो 11.47% का, जो कि सबसे कम है। शार्प रेशियो की बात करें, मतलब जितने भी तीन फंड्स के नाम लिए उनमें से सबसे कम स्टैंडर्ड डेविएशन इस फंड का है। शार्प रेशियो देख लो, शॉर्टिनो रेशियो देख लो, वो भी दोनों दमदार हैं। बीटा वैल्यू देख लो, वो भी ठीक है। अल्फा वैल्यू देख लो, ये तो भाई कमाल है अल्फा वैल्यू इस फंड की। एक ऐसा लार्ज कैप फंड जो 20% से ज्यादा का एवरेज रिटर्न दे रहा है, प्लस बेंचमार्क के कंपेयर में आपको 6% ज्यादा का रिटर्न दे रहा है। तो इसीलिए जो है मैंने इसको नंबर तीन पर रखा है।
तो भाई ये जो डेटा है आप चाहे तो यहाँ पर वीडियो को पॉज करके देख लो, चाहे तो फंड को आप बेंचमार्क के साथ कंपेयर करके देख लो, ट्रेलिंग रिटर्न का जो डेटा है फंड को बेंचमार्क के साथ कंपेयर करके देख लो वीडियो को पॉज करके। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। एक Disclaimer है कि इस वीडियो में मैंने जिन फंड्स के नाम लिए हैं सारे के सारे एजुकेशनल और इंफॉर्मेशनल पर्पस के लिए लिए हैं और किसी भी फंड में इन्वेस्टमेंट करने की कोई भी डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कोई भी सलाह नहीं है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कुछ ना कुछ सीखते रहिए।